तो आज की इस वीडियो में गाइस मैं सर्वाइव करने वाला हूँ 100 डेज एक ऐसे वर्ल्ड में जो कि टोटली क्लाउड से बना हुआ है। एंड गाइस ये कोई एक नॉर्मल सा वर्ल्ड नहीं है, यहाँ पे हम लिटरली क्लाउड के ब्लॉक्स को माइन कर सकते हैं एंड उसके हेल्प से हम अपने लिए क्लाउड के टूल्स एंड आर्मर बना सकते हैं जो कि डायमंड के आर्मर को भी टक्कर दे सकता है। एंड साथ ही गाइस इस वर्ल्ड के अंदर छुपे हुए काफी सारे हिडन स्ट्रक्चर जिसके अंदर से हमें काफी ओपी लूट मिल सकती है। बट गाइस जितना ईजी ये नजर आता है वैसा बिल्कुल भी नहीं है। तो क्या मैं ऐसे वर्ल्ड में 100 डेज सर्वाइव कर पाऊंगा, जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस डे 1 को मैं स्पॉन हो चुका था इस क्लाउड ओनली वर्ल्ड में एक बड़े से क्लाउड के ऊपर, जहाँ पे स्पॉन होते ही इन्होंने मुझे दो चीज दी थी। सबसे पहले एक स्टैक ऑफ डर्ट ताकि मैं दूसरे क्लाउड तक ट्रैवल कर सकूं एंड साथ ही मुझे थोड़ा बहुत फूड भी दिया गया था क्योंकि ऑब्वियसली बात है पापी पेट का सवाल है। एंड जहां तक गाइस मैं देख पा रहा था दूर दूर तक यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मुझे क्लाउड ही क्लाउड नजर आ रहे थे। हाँ क्योंकि ये क्लाउड ओनली वर्ल्ड है, पता है भाई, बताने की जरूरत नहीं है।
मैंने कुछ पूछा मैंने कुछ?
एंड इसी गाइस ऐसे कोई आसपास के क्लाउड के ऊपर ही कोई अपनी हिडन स्ट्रक्चर भी स्पॉन होने वाले हैं। एंड ये बोल के गाइस मैं थोड़ा आगे बढ़ ही रहा था कि तभी गाइस मुझे अपने क्लाउड ओनली वर्ल्ड का पहला स्ट्रक्चर यानी कि एक विलेज मिल चुका था, जिसके अंदर की लूट को चेकआउट करने के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड भी था। तो मैं फटाफट से डर्ट के ब्लॉक को प्लेस करते हुए चले जाता हूँ विलेज के पास। बट भाई काफी ज्यादा डिफिकल्टी हो रही थी, एक तो मेरे पास काफी लिमिटेड ब्लॉक्स थे एंड विलेज काफी ज्यादा दूर था। मुझे गाइस अपने ब्लॉक्स को बड़ी मुश्किलों से बचा बचा के जो विलेज के पास कैसे भी करके जाना था, क्योंकि अगर मैं बीच में फंस जाता हूँ तो मैं पहुंच नहीं पाऊंगा। कुछ ही देर में मेरे सारे डर्ट खत्म हो जाते हैं, सो मैं एक बड़ी सी जंप लेता हूँ। मेरे पास एक ही डर्ट का ब्लॉक बचा हुआ था तो मैं उसको लगा देता हूँ एंड उसको प्लेस करके मैं सामने वाले क्लाउड पे जंप मारता हूँ एंड वहां से मैं डायरेक्टली एक रिस्क लेके विलेज के अंदर पहुंच जाता हूँ। अगर मेरा पैर फिसल जाता तो भाई मैं सीधा नीचे जाता। And literally guys first time village में आके इतनी ज्यादा खुशी हो रही थी कि प्रॉपर हमारे पास जितने भी ब्लॉक्स थे उन्हीं के हेल्प से हम फाइनली इस विलेज में पहुंच चुके थे।
Nice.
And एक चीज गाइस मेरे समझ में नहीं आ रही थी, विलेज होने के बावजूद यहाँ पे कहीं पे भी विलेजर्स नहीं थे। यहाँ पे मुझे एक चेस्ट मिलती है जिसके अंदर से मुझे दो आयरन की हो और एक आयरन मिल जाता है। सो उस आयरन हो की हेल्प से यहाँ पे जितने भी हेबल्स थे मैं उनको कलेक्ट कर लेता हूँ ताकि इसकी हेल्प से हम अपने लिए काफी सारे ब्रेड्स क्राफ्ट कर सके, क्योंकि इस वर्ल्ड में अभी अपने पास क्या अच्छा खाने का सोर्स है वो अपने को पता नहीं है। सो कुछ ही देर में गाइस यहाँ पे रात भी हो जाती है। सो इसी विलेजर के घर में बैठता मैं उसी पे सो जाता हूँ। नेक्स्ट डे की सुबह होते ही गाइस मैं इनके फार्म में से थोड़े बहुत वीट के सीड्स एंड कैरेट्स को कलेक्ट कर लेता हूँ ताकि अगर हम आगे चलकर कोई भी फार्म बिल्ड करते हैं तो ये उसमें काम आएंगे। एंड अभी तक गाइस डे 2 हो चुका था, लेकिन अभी भी मैंने अपने लिए कोई भी बेसिक से टूल्स नहीं क्राफ्ट किए थे। सो मैं कुछ लकड़ियां काट लेता हूँ एंड उसकी हेल्प से क्राफ्टिंग टेबल बना के मैं सबसे पहले एक वुडन की पिकेक्स क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड स्टोन का तो गाइस इस वर्ल्ड में अता पता बिल्कुल भी नहीं था, तो इस विलेजर के घर के आसपास थोड़े से कॉबलस्टोन लगे हुए थे तो मैं उन्हीं को माइन कर लेता हूँ, क्योंकि और तो मुझे आसपास कहीं पे भी कॉबलस्टोन नहीं मिले। एंड उसकी हेल्प से मैं अपने लिए स्टोन की पिकेक्स क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड एक चीज जो कि मैंने आपको पहले भी बताई कि हम इस वर्ल्ड में क्लाउड के ब्लॉक्स को माइन कर सकते हैं एंड उसकी हेल्प से OP tools and armour craft कर सकते हैं, जिसके लिए मुझे स्टोन पिकेक्स की जरूरत थी एंड लकीली मैंने वो क्राफ्ट कर ली थी। एंड गाइस क्लाउड के आर्मर एंड टूल्स इतने पावरफुल थे कि वो डायमंड के आर्मर एंड टूल्स को पीछे छोड़ दे।
कोई बात नहीं।
बट टूल्स क्राफ्ट करने से पहले मैं सबसे पहले यहाँ पे कुछ लीव्स को तोड़ देता हूँ ताकि मुझे कुछ सैपलिंग मिल सके, क्योंकि इस वर्ल्ड में लकड़ियों की हमें काफी ज्यादा कमी होने वाली है एंड हमें पेड़ मिलेंगे या नहीं वो भी हमें नहीं पता। लकीली मुझे कुछ सैपलिंग मिल जाती है। एंड गाइस फाइनली अब बारी आ चुकी थी क्लाउड ब्लॉक को माइन करने की, बट ये काफी ज्यादा डिफिकल्ट था। मैं माइन करते जा रहा था एंड मोस्टली सब नीचे ही गिरते जा रहे थे। इनको माइन करके कलेक्ट करना बहुत डिफिकल्ट था। बट जैसे तैसे करके मैं 4 क्लाउड के ब्लॉक को माइन कर लेता हूँ एंड उसकी हेल्प से गाइस मैं फाइनली अपने वर्ल्ड की पहली क्लाउड पिकेक्स क्राफ्ट कर लेता हूँ, जिसका टेक्सचर तो गाइस दिखने में सही में काफी ज्यादा ओपी नजर आ रहा था। बट अब मुझे कैसे भी करके इसकी स्पीड को टेस्ट करना था। एंड जैसे कि जिससे मैं कुछ ब्लॉक को माइन करता हूँ, मैं देखता हूँ इसकी स्पीड काफी ज्यादा फास्ट थी, काफी स्पीड में माइन कर रहा था। सो मैं थोड़े बहुत और क्लाउड के ब्लॉक्स को माइन करने का ट्राई करता हूँ। तो कुछ और क्लाउड के ब्लॉक्स को माइन करके मैं सबसे पहले क्लाउड की स्वॉर्ड क्राफ्ट कर लेता हूँ, जिसका गाइस अगर हम टेक्सचर देखो तो ये देखो कितनी ज्यादा ओपी नजर आ रही है। एंड ऐसी मैं क्लाउड की एक्स और क्लाउड की शॉवल भी क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड अपने क्लाउड एक्स की हेल्प से गाइस यहाँ पे फार्म के पास जितने भी लॉक्स थे मैं उनको कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड अपनी एक्स काफी ज्यादा फास्ट थी। एंड क्योंकि इस वर्ल्ड में लकड़ियों की काफी ज्यादा कमी है तो हम जितने ज्यादा लॉक्स बटोर सकते थे उतना बढ़िया है। सो ऐसे में यहाँ से जितने भी डर्ट थी मैं उनको भी बटोर लेता हूँ, क्योंकि इस वर्ल्ड में यहाँ पे कहीं पे भी हमें डर्ट नहीं मिलने वाली है। एंड ऐसे गाइस मैं फ्लो फ्लो में लकड़ियों को कलेक्ट कर ही रहा था कि मैंने घर का हाल कुछ ऐसा कर दिया। I mean अब तो ये घर ही नहीं लग रहा है। एंड तभी गाइस मैं देखता हूँ अपने सामने वाले क्लाउड्स पे यहाँ पे दो मॉब स्पॉन हो जाते हैं, जिनको जूम करने पे पता चलता है कि ये तो काउस थे लेकिन क्लाउड वाले वर्ल्ड के। एंड सेम क्लाउड काउ मेरे पीछे भी स्पॉन होती है। सो मैं देखता हूँ कि क्या उसको मार के हमें मिल सकता है, तो मैं फटाफट से उसको मार देता हूँ। एंड लिटरली गाइस इसको मारने पे इसने स्टिक ड्रॉप की थी भाई, डायरेक्टली हमें कुक्ड फूड मिल रहा था इनसे। बट मुझे भरोसा नहीं आ रहा था तो मैं फिर से एक काउ को मारता हूँ। एंड सही में गाइस एक कुक फूड ड्रॉप कर रहे थे। फिर ऐसे गाइस चलते चलते मुझे सामने की तरफ एक बड़ा सा क्लाउड नजर आता है जो कि मुझे काफी ज्यादा सही लगा। सो मैं डिसाइड करता हूँ इसी को अपना बेस बनाने का। तो इसे बेस बनाने के लिए गाइस मुझे इसमें थोड़े बहुत चेंजेस करने थे। एंड साथ ही इस वर्ल्ड में प्रोग्रेस करने के लिए मुझे सबसे पहले एक ट्री फार्म बिल्ड करना था, जिसके लिए लकीली मेरे पास सैपलिंग्स तो थी। सो चलो फिर टाइम लैप्स शुरू किया जाए। बेस में थोड़े बहुत चेंजेस करने के बाद मैं एक बेड प्लेस कर देता हूँ एंड साथ ही एक चेस्ट लगा देता हूँ, जिसमें मेरे पास जितना भी सामान था उसे मैं चेस्ट में रख देता हूँ एंड यहीं पे फैल के सो जाता हूँ। एंड जब मैं अपने ट्री फार्म को बिल्ड कर रहा था मेरे पास यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही डर्ट की कमी पड़ जाती है। एंड मैं ये जस्ट देख ही रहा था कि मेरी नजर पड़ती है पीछे साइड पे, जहाँ पे हमारे जस्ट सामने एक विलेज था, यानी कि कुछ और लूट। बट वहां जाने से पहले सबसे पहले मेरे ऊपर एक बड़ा सा क्लाउड था जिसको तोड़ के मैं काफी सारे क्लाउड के ब्लॉक्स को कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड उसके हेल्प से मैं फाइनली अपने लिए एक क्लाउड की चेस्ट प्लेट, क्लाउड की लेगिंग्स, हेलमेट्स एंड बूट को क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड फाइनली गाइस अब अपने पास एक फुल्ली क्लाउड आर्मर आ चुका है, जो कि गाइस आपको थोड़ा सा आयरन आर्मर जैसा दिख रहा होगा, बट ऐसा नहीं है, ये आयरन आर्मर के कलर से थोड़ा सा लाइट है, बट ये डायमंड आर्मर से भी ज्यादा पावरफुल है।
अरे बस
एंड गाइस अगर आप वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो सो I hope कि आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है, तो इसी बात पे गाइस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं फिर से वही ब्लॉक्स को प्लेस करते हुए निकल जाता हूँ उस विलेज को लूटने के लिए। तो काफी मेहनत के बाद मैं फाइनली विलेज में पहुंच चुका था। विलेज में पहुंचते गाइस मैं देखता हूँ कि यहाँ पे दो दो घर थे, तो काफी अच्छी बात थी। सो मैं पहले घर की लूट को चेकआउट करने जाता हूँ, बट भाई ये करने की क्या जरूरत थी। तो मैं चेस्ट को चेकआउट करता हूँ जिसमें से मुझे थोड़े बहुत ब्रेड्स मिलते हैं एंड दूसरी वाली चेस्ट में वही सेम लूट। एंड यहाँ से भी गाइस मैं सबसे पहले जितने भी सीड्स एंड जितने भी कैरेट्स होते हैं मैं उनको कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड साथ ही यहाँ पे जितने भी लॉग्स एंड डर्ट थे मैं उनको भी कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड इस विलेज से गाइस मैं बाहर निकल ही रहा था कि मुझे सामने एक और एक विलेज मिल जाता है। बट लकीली गाइस ये विलेज थोड़ा सा अलग था क्योंकि इस विलेज के अंदर गोलम था, तो शायद से हमें विलेजर्स मिल सकते थे। बट अपने सामने कुछ क्लाउड वाले काउस भी थी, तो मैं सबसे पहले उनके पास पहुंचता हूँ एंड उनसे थोड़ा बहुत खाना कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड फिर एक धांसू एंट्री के साथ मैं विलेज के अंदर पहुंच जाता हूँ। विलेज के अंदर पहुंचते में जब मैं चेस्ट को लूटता हूँ तो भाई साहब इसके अंदर से मुझे काफी सारे ओक के लॉग्स मिल जाते हैं, जो कि इस वर्ल्ड में गाइस हमें बिल्ड करने के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। बाकी के गाइस जो दो बचे हुए घर थे उसके अंदर तो चेस्ट ही नहीं थी, सो मैं बेड को कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड क्या पता गाइस कैसे यहाँ पे गोलम तो था बट कोई भी विलेजर नहीं थे, सो मैं गोलम को मार के आयरन ले लेता हूँ। एंड गाइस यहाँ पे एक पेड़ में थोड़ी सी लकड़ियां फंसी हुई थी जिसकी वजह से ये लीव्स जो है सैपलिंग्स ड्रॉप नहीं कर पा रहे थे, सो मैं उन लकड़ियों को तोड़ देता हूँ। एंड लकीली यहाँ पे कुछ सैपलिंग ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाती है। एंड और कुछ ज्यादा खास अभी के लिए मुझे मिला नहीं था, सो मैं वापस अपने बेस पे आ जाता हूँ। एंड अभी गाइस मैं सोचता हूँ अपने पास इतने सारे ओक के लॉग्स है, अपने पास सीड्स भी है, तो क्यों ना सबसे पहले एक एक्सपी फार्म बिल्ड किया जाए जिससे हमें काफी सारे रिसोर्सेस मिलेंगे एंड अपनी जर्नी इजी हो जाएगी। एंड साथ ही एक क्रॉप का फार्म भी बिल्ड किया जाए जिससे हमारे थोड़े बहुत खाने पीने का जुगाड़ हो जाएगा। तो चलो फिर देर किस बात की, बिल्ड करना शुरू करते हैं। थोड़े बहुत बिल्ड करने के बाद गाइस मैं फिर से निकल जाता हूँ इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए, क्योंकि इस वर्ल्ड में गाइस अपने पास कुछ भी ज्यादा खास है नहीं, हम नेदर में भी नहीं जा सकते। हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि हम जितना ज्यादा एक्सप्लोर करके लूट कलेक्ट कर सकते हैं वो हमें करना है। तो ऐसे गाइस मैं एक जगह पे खड़े रह के अपने रेंडर डिस्टेंस को बढ़ाता हूँ। तभी गाइस मैं देखता हूँ कुछ एक नया सा स्ट्रक्चर अपने सामने स्पॉन हो चुका था एंड इसके जस्ट साइड में एक विलेज भी था। सो हम फाइनली अब कुछ हमें अच्छी अच्छी चीजें भी मिल रही थी। तो जैसे तैसे करके बड़ी मुश्किलों के बाद गाइस ब्लॉक्स को प्लेस करते हुए मैं फाइनली उस स्ट्रक्चर के पास पहुंच चुका था, जो कि गाइस काफी ज्यादा बड़ा स्ट्रक्चर था एंड दिखने में भी गाइस काफी ज्यादा तगड़ा लग रहा था। ऐसा लग रहा था कोई राजा वाजा का महल टाइप कुछ हो। एंड यहाँ पे एक चेस्ट भी थी जिसको चेकआउट करने पे गाइस लिटरली मुझे यहाँ पे ऐसी चीज मिल गई जिसका मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। यहाँ पे गाइस लिटरली हमें एंड पोर्टल के फ्रेम्स एंड IF ender मिल चुके थे।
यानी कि भाई साहब इस वर्ल्ड में कहीं पे भी स्ट्रॉन्ग होल्ड स्पॉन नहीं होने वाला था। हमें ऐसी स्ट्रक्चर्स को एक्सप्लोर करते करते एंड पोर्टल के फ्रेम्स एंड IF ender को ढूंढना है एंड अपने एंड पोर्टल को कंप्लीट करके ड्रैगन को हराना है। फिर मैं उस विलेज के पास भी पहुंच जाता हूँ एंड यहाँ पहुंच के गाइस मैं देखता हूँ यहाँ पे एक ने दो दो विलेज थे। सो पहला वाला विलेज तो थोड़ा सा टूटा फूटा सा नजर आ रहा था, बट मैं फिर भी सोचता हूँ आए हैं तो एक्सप्लोर कर ही लेते। एंड यहाँ पे गाइस एक साइन बोर्ड लगी हुई थी जिसमें लिखा हुआ था वुडी विलेज। सो मैं एक विलेजर के घर के अंदर जाता हूँ जो कि भाई आधा कटा हुआ था, बट उसकी चेस्ट को चेकआउट करने पे गाइस मुझे फिर से काफी सारे ओके लॉग्स मिल जाते हैं, क्योंकि जैसे कि यहाँ पे लिखा था वुडी विलेज है ये। एंड यहाँ पे गाइस ब्लॉक्स को कलेक्ट करते करते आने तक मेरे क्राउड की पिकेक्स टूट चुकी थी। सो मैं एक नई क्राफ्ट कर लेता हूँ एंड फिर मैं पहुंच जाता हूँ इसके बाजू वाले सेकंड विलेज में। एंड यहाँ पे पहुंच के गाइस मुझे काफी ज्यादा खुशी होती है क्योंकि फाइनली मुझे यहाँ पे कुछ विलेजर्स नजर आ जाते हैं। सही में यार गाइस ऐसा लग रहा था फाइनली अब अपने साथ भी इस वर्ल्ड में कोई रहता है। तो गाइस मैं जैसे विलेज के अंदर पहुंचता हूँ यहाँ पे दो कोल्ड्रॉन रखे हुए थे जिसके अंदर थे लावा। यानी गाइस इस वर्ल्ड में अब हम फाइनली अपने लिए कॉबलस्टोन जनरेटर प्रिपेयर कर सकते थे। मतलब भाई इतनी बेसिक सी चीज के लिए इस वर्ल्ड में इतना दिन तरसना पड़ा। एंड जब गाइस मैं विलेजर के घर को चेकआउट करता हूँ तो एक घर में से मुझे एक फ्लैशिंग टेबल एंड दूसरे घर में से मुझे फिर से वही सेम लूट। एक बात बताओ यार, इतने हो का मैं करूँ तो करूँ क्या। एंड फिर गाइस मैं सोचता हूँ हमें यहाँ पे विलेजर्स मिले एंड वो भी काफी मुश्किलों से मिले, पता नहीं और विलेज में हमें विलेजर आगे चल के मिलेंगे या नहीं। सो मैं सोचता हूँ क्यों ना गाइस इन विलेजर को शिफ्ट किया जाए अपने बेस पे एंड इनके लिए एक तगड़ा सा घर बनाया जाए, क्योंकि ये यहाँ पे अकेले रह रहे हैं एंड अपने बेस पे हम वहाँ पे अकेले रह रहे हैं, तो दोनों को वैसे भी कंपनी मिल जाएगी। बट मैं सोचता हूँ गाइस विलेजर को शिफ्ट करने से पहले आयरन गोलम को मार देते हैं। इस चक्कर में गाइस लिटरली मैं मरते मरते बचा, बट मैं फिर कैसे भी करके आयरन गोलम को मार देता हूँ। एंड लिटरली गाइस 1-1.5 घंटे की मेहनत करने के बाद मैं फाइनली इन विलेजर्स को अपने बेस के पास लेके आ जाता हूँ। भाई साहब इनको लाने में हालत खराब हो चुकी थी, तो मैं बिना देरी करते हुए फटाफट से इन दोनों विलेजर को अपने बेस पे लेके आ जाता हूँ। एंड आप गाइस ला ही चुके हैं तो इनके लिए एक बढ़िया सा घर भी बना देते हैं, जिससे इनके लिए घर भी बन जाएगा एंड अपने बेस का बढ़िया सा लुक भी आ जाएगा। बट इनका घर बनाने के लिए गाइस मुझे थोड़े बहुत कॉबलस्टोन की जरूरत थी, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे कॉबलस्टोन जनरेटर प्रिपेयर कर लेता हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे काफी टाइम तक AFK रख के काफी सारे कॉबलस्टोन को माइन करने लग जाता हूँ। एंड जैसे मेरे पास इनफ कॉबलस्टोन हो जाते हैं मैं फाइनली अपने विलेजर के लिए एक घर बनाना शुरू करता हूँ।
You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hit your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to ember.
Villager के गाइस घर पे काम करते करते मेरे सारे टूल्स टूट चुके थे, सो मैं एक नई क्राउड की पिकेक्स और एक एक्स क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड तभी गाइस मैं नोटिस करता हूँ अपने सामने वाले क्लाउड्स पे कुछ पिलेजर आ चुके थे, कुछ अपने फ्रेंड्स आ चुके थे, तो मिलना तो बनता है। तो मैं फटाफट से पिलेजर्स के पास जाता हूँ एंड उनकी बढ़िया तरीके से खातिरदारी कर देता हूँ। बट यही नहीं, कुछ और पिलेजर्स फ्रेंड्स भी अपने से मिलने आए थे नीचे की तरफ, सो मैं नीचे की तरफ भी जाता हूँ एंड बाकी के मेहमानों की भी खातिरदारी कर देता हूँ। एंड क्या पता गाइस इस वर्ल्ड में क्या इशू था कि अपने वर्ल्ड में ज़ॉम्बी स्केलेटन कुछ भी स्पॉन ही नहीं हो रहे थे, अपना XP farm सूखा पड़ा था। मतलब भाई इसको बनाने का तो कोई रीजन ही नहीं था क्योंकि ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। एंड अभी गाइस अगर हमें ड्रैगन को हराना है सो हमें कुछ और एंड पोर्टल के फ्रेम्स एंड IF ender को ढूंढना पड़ेगा, यानी कि हमें कुछ और स्ट्रक्चर्स को एक्सप्लोर करना पड़ेगा।
क्योंकि गाइस इस वर्ल्ड में जैसे मैंने बताया ना ही हम नेदर में जा सकते हैं, ना ही यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होल्ड स्पॉन होता है। एंड गाइस आप में से बहुत से लोग मुझे पूछते हो कि भाई आपने ये वर्ल्ड को कैसे डाउनलोड किया, इस मोड को कैसे डाउनलोड किया, आप इस वर्ल्ड में कैसे खेल रहे हो। सो आपसे गाइस मैं जितने भी वर्ल्ड में खेलूंगा, जितने भी मैं मोड्स यूज करूंगा, उन सब के लिंक्स गाइस आपको मेरे Discord server में मिल जाएगी। सो अगर गाइस आप भी मेरी तरह इन सारे वर्ल्ड एंड मोड्स को खेलना चाहते हो सो आपको मेरे Discord server को ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड क्योंकि गाइस मेरे पास काफी सारे हेबल्स हो चुके थे, सो उसकी हेल्प से मैं काफी सारे ब्रेड्स क्राफ्ट कर लेता हूँ एंड सबसे पहले इन विलेजर्स को दे देता हूँ ताकि ये ब्रीड कर सके एंड हमें और भी नन्हे मुन्ने विलेजर दे सके। एंड कुछ देर वेट करते इनकी मशीन में प्रोसेस शुरू हो चुका था एंड थोड़ा देर वेट करते गाइस इसमें से एक छोटा सा विलेजर निकल आया। एंड एक चीज तो गाइस मैं आपको बताना ही भूल गया कि अपने विलेजर के घर के नीचे भी मैंने एक छोटा सा रूम बनाया जहाँ पे मैंने यहाँ पे कुछ क्लाउड के आर्मर एंड कुछ चेस्ट लगा दिए, जिसमें हमारा जितना भी इंपॉर्टेंट सामान था वो मैंने यहाँ पे रख दिया। एंड उसके बाद गाइस मैं फिर से निकल जाता हूँ कुछ और स्ट्रक्चर्स को ढूंढ के उनको एक्सप्लोर करने के लिए। एंड ऐसे गाइस काफी देर तक भटकने के बाद फाइनली मुझे वैसा सेम स्ट्रक्चर नजर आ जाता है। एंड जैसे मैं उसके पास पहुंचता हूँ गाइस मैं देखता हूँ यहाँ पे एक नहीं दो दो वैसे सेम स्ट्रक्चर थे जिसकी मुझे जरूरत तो थी। एंड अब ऐसे दो स्ट्रक्चर की मुझे जरूरत क्यों थी मैं वो बताता हूँ। देखो गाइस एक चेस्ट में से मुझे 6 एंड पोर्टल के फ्रेम एंड 5 IF ender मिलते हैं, यानी कि पिछले के मुकाबले अगर कंपेयर करें तो अब अपने पास टोटल 12 एंड पोर्टल के फ्रेम एंड 10 IF ender हो जाते हैं, जिससे अपना पोर्टल लाइट अप नहीं हो पाएगा। सो एकदम तगड़े तरीके से MLG करते हुए मैं सीधा दूसरे वाले स्ट्रक्चर पे आ जाता हूँ। एंड अच्छा हो गया ऐसा सेम स्ट्रक्चर हमें फिर से मिल चुका था क्योंकि इसकी मुझे इनडायरेक्टली जरूरत पड़ी गई। तो यहाँ से भी मैं कुछ एंड पोर्टल के फ्रेम एंड IF ender को कलेक्ट कर लेता हूँ। यानी गाइस अब हम फाइनली इस वर्ल्ड में ड्रैगन को बीट कर सकते थे। थोड़ा आगे बढ़ते गए मुझे फिर से यहाँ पे एक विलेज नजर आ जाता है जो कि इतना खास नजर नहीं आ रहा था। एंड इस वर्ल्ड में गाइस क्या ही बोले, थोड़ी देर चलने की एक नया विलेज मिल जाता है। तो मैं सोचता हूँ एक बार इस लास्ट विलेज को भी चेकआउट कर ही लेते। तो मैं विलेज में पहुंचते घर को चेकआउट करता हूँ जो कि
भाई ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार।
फिर मुझे अब एक साइन बोर्ड मिलता है जिसमें लिखा था डिस्ट्रॉयड विलेज, यानी कि विलेज टोटली डिस्ट्रॉय हो चुका था, जो कि लग भी रहा था। सो यहाँ पे एक चेस्ट बची हुई थी, मैं उसका ऐसे चेकआउट कर ही लेता हूँ कि तभी गाइस मैं देखता हूँ भाई साहब इसके अंदर गाइस टोटली एक स्टैक गोल्डन एप्पल भरे हुए थे। कौन कहेगा भाई एक डिस्ट्रॉयड विलेज है। I think जो साइन बोर्ड शायद से स्कैम करने के लगाया है, बट कुछ भी बोलो गाइस अपनी तो झोल हो गई क्योंकि हमें एक स्टैक गोल्डन एप्पल मिल चुके हैं। अब इस गोल्डन एप्पल को मिलने के बाद गाइस आगे मैं कुछ और विलेजेस को एक्सप्लोर करता हूँ ताकि शायद से हमें कुछ खास मिल जाए। एंड गाइस मैं अपने बेस की तरफ जा ही रहा था कि मुझे तभी वो सेम स्ट्रक्चर नजर आता है, बट फिर गाइस मुझे ध्यान आता है कि अपने स्ट्रक्चर के पास अपने विलेजर का घर क्या कर रहा है। एंड तब मुझे पता चलता है कि गाइस अपने बेस के पास ही ये स्ट्रक्चर स्पॉन हो चुका था। भाई मैं इसको ऐसे ढूंढने के लिए चले गया, मतलब भाई देखो बराबर ही अपने बेस के पास ही स्पॉन हुआ, बट अब ये अपने बेस को इनडायरेक्टली थोड़ा सा लुक दे देगा। अब अपना बेस थोड़ा सा और तगड़ा दिखेगा। एंड अब गाइस अपना बेस इतना ज्यादा तगड़ा दिख ही रहा है तो क्यों ना इसे और तगड़ा बनाया जाए। यानी गाइस अब फाइनली बारी आ चुकी है अपने लिए एक प्यारा और खूबसूरत सा हाउस बनाने की, जो कि मैं बनाने वाला हूँ एक जापानीज हाउस। तो चलो फिर लग जाते हैं काम पे।
घर बनाते बनाते गाइस मैंने साथ ही अपने एंड पोर्टल फ्रेम के लिए भी एक प्लेटफॉर्म बना दिया था जहाँ पे हम अपने एंड पोर्टल को एक्टिवेट करने वाले थे। तो मैं फटाफट से सारे फ्रेम्स को प्लेस करके पोर्टल बिल्ड कर लेता हूँ एंड उसके बाद एक एक करके सारे आईएफएन को लगा के गाइस मैं फाइनली अपने पोर्टल को एक्टिवेट कर देता हूँ। एंड इस वर्ल्ड में गाइस ड्रैगन को भी हराना काफी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि अपने पास इस वर्ल्ड में कोई भी बो नहीं है जिससे हम एंड क्रिस्टल को फोड़ सकते थे। यानी गाइस हमें मैनुअली ब्लॉक्स पे चढ़ चढ़ के सारे एंड क्रिस्टल को फोड़ना पड़ेगा। बिना देरी करते हुए मैं फटाफट से चले जाता हूँ ड्रैगन को हराने के लिए। एंड में पहुंचते गाइस मैं सबसे पहले ब्लॉक्स के ऊपर चढ़ चढ़ के जितने भी मैं क्रिस्टल को फोड़ सकता था मैं ट्राई करता हूँ, बट वो काफी ज्यादा बोरिंग था। तो मैं कुछ एंडरमैन्स को मारने लग जाता हूँ ताकि उनसे मुझे कुछ एंडर पर्ल्स मिल सके जिसकी हेल्प से मैं डायरेक्टली टावर पर टेलीपोर्ट कर सकूँ। सारे क्रिस्टल फूट जाने के बाद गाइस मैं वेट करने लगा कि ड्रैगन पर्च करे एंड मैं उसकी गुद्दी चटका सकूं। एंड जैसे गाइस मैं उसको दो फटके मारता वो मुझे एकदम ऊपर की तरफ उछाल देता, बट आपका भाई भी तो प्रो है सो मैं एमएलजी करते हुए बच जाता है एंड वो मुझे बार बार ऐसे उड़ाते रहता। एंड क्या पता गाइस ये ड्रैगन थोड़ा सा ढीठ था, इससे फाइट थोड़ी सी लंबी भी चली, बट फाइनली गाइस एक लास्ट शॉट मार के मैं ड्रैगन का गेम यहीं पे खत्म कर देता हूँ। एंड इसी खुशी में गाइस मैं यहाँ से सारी एक्सपीस को एंड ड्रैगन के एग को भी कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड अब गाइस बारी आ चुकी थी एंड सिटी से इलाइट्रा लाने की, सो मैं निकल जाता हूँ एंड सिटी के लिए। एंड थोड़ा गाइस अपना रेंडर डिस्टेंस बढ़ाते गए फाइनली मुझे यहाँ पे काफी बड़ी सी एंड सिटी मिल जाती है जहाँ पे लकीली एक एंड शिप भी थी। एंड क्या पता गाइस कैसे यहाँ पे एंड सिटी के पास भी ये क्लाउड्स वाली काउ स्पॉन हो रही थी। सो इन शल्कर से बचते हुए मैं फटाफट से एंड सिटी में चले जाता हूँ जहाँ पे मुझे एक चेस्ट मिलती है जिसके अंदर से मुझे थोड़ा सा आयरन एंड गोल्ड मिलता है। एंड शल्कर के लेविटेशन की वजह से गाइस मैं सीधा पहुंच चुका था एंड शिप के वे में। तो मैं सोचता हूँ क्यों ना सबसे पहले इलाइट्रा ही लाया जाए। तो मैं एंडर पर्ल फेंकता हूँ एंड मैं डायरेक्टली एंड शिप में पहुंचता हूँ। वहां पहुंच के मैं फटाफट से शल्कर को मार के अपनी इलाइट्रा को कलेक्ट कर लेता हूँ एंड चेस्ट को लूट लेता हूँ जिसमें गाइस मुझे काफी ठीक ठाक लूट मिल जाती है। मुझे कुछ डायमंड के आर्मर पीस एंड कुछ आयरन मिलते हैं। आगे गाइस मुझे थोड़ी बहुत और चेस्ट मिल जाती है जिसमें से मुझे कुछ और ठीक ठाक से लूट मिल जाती है। एंड और कुछ इस एंड सिटी में ज्यादा खास था नहीं, सो मैं इलाइट्रा की हेल्प से निकल जाता हूँ अपने एंड पोर्टल के लिए। एंड उसके बाद पोर्टल में जाके गाइस मैं सीधा आ जाता हूँ अपने बेस पे। एंड देखते ही देखते गाइस इस वर्ल्ड में भी अभी हमने फाइनली 100 डेज कंप्लीट कर लिए थे, जो कि मुझे काफी ज्यादा डिफिकल्ट भी लगे क्योंकि गाइस इस वर्ल्ड में रिसोर्सेज की हमारे पास काफी ज्यादा कमी थी। बट स्टिल गाइस हमने कैसे भी करके यहाँ पे 100 डेज सर्वाइव कर लिया था। सो आज की वीडियो को गाइस करते हैं यहीं पे एंड। होप करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इंस्टा और डिस्कॉर्ड पे फॉलो नहीं किया तो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो पे गाइस मैं हमेशा की तरह एम करता हूँ 8000 लाइक्स का। एंड गाइस अभी हम काफी ज्यादा क्लोजर 200K की फैमिली बनने के लिए, तो वो भी करवा देना। सो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, टिल then good bye.